कि टाइम तो निकालना पड़ेगा राइट है राइट सेक्रिफाइस थोड़े बहुत सेक्रिफाइस बिल्कुल करने पड़े इतनी देर से आप लोग यहीं कॉमेंट किया रहे हो चपल चपल मतलब आपके जीवन में कुछ नहीं करने को पूरा दिन आप यहीं सर्च कर रहे थे आया था मेरे पास भी वीडियो आया था देखिए अब मुझे नहीं पता है उस बच्चे के उस समय दिमाग में क्या चल रहा था किस बात का फ्रस्टेशन था क्या दिक कर थी और उसने क्यों ऐसा किया अब टीचर के लिए मुझे बुरा भी लगा पर एक तरफ उस टीचर की रिस्पेक्ट भी मेरे दिल में बढ़ गई भारत के सभी शिक्षक जो इतनी महिनत करते हैं बच्चों के साथ और जितना वीडियो अभी तक सामने आया जितना वीडियो दिखा है उसके अंदर तो ऐ ने हमला किया और शिक्षक ने उसका कोई जवाब उस वीडियो के अंदर तो मुझे नहीं दिखा दिया है कोई कह रहा है कि शिक्षक ने बच्चे कह दिया था कि तुम आगे की सीट पे आके बैड जॉब क्या कारण है मुझे भी एक्जैक्ली नहीं पता है मिली जूली क्या शौकिंग है ना कि पहले तो सल्यूट है उस टीचर को जिसने खुद को इतना कंट्रोल करके रखा एक बच्चे को बच्चे के रूप में ही ट्रीट किया सबसे बुरी बात है वो यह है कि ठीक है उस छोटे बच्चे ने गलती की है बहुत बड़ी गलती की है बहुत आसा करने के बाद उसको बहुत गिल्ट तो मैसूस हुआ है हुगा उसे बुरा तो लगई होगा कहीं लोग कह रहे होँगे नहीं लगा होगा कुछ टायं बात लगाओगा एक दिन बाद दो दिन बात और वह ही चाहँ रहा होगा कि यह बात बदी को से कि उतील अप नहीं बोला कि अलब डाट टीचर डिजर्फ टीचर से वाट अपता नहीं बैग्रॉंड में उसकी अगर कोई गलती है तो वह निकल के बाद में सामने आती है तो मुझे नहीं पता है पर कम से कम कोई भी गलती हो कि शिक्षक पे हाथ उठाना तो कहीं से भी जस्टिफाइड आए फ्लट के टीचर वहां पर उसको प्यार से डील कर रहा था तो यह पता है नहीं मुझे नहीं पता कि पर मैं फिसकली होता है तो कैसे करता कोई मेरे उपर हां निए भी इस शेलिख बैट के हाथ तो अरश लिख पाता तो पहले सब्सक्राइब कराना न शोकिंग ये है क सबस्केंड है है आज उटूब फोल के मैं प्रजीक्स लिप ताह ऑ्न हाऊ हूं बदर रिके अलंग deber 왔 questioning यूटुब प्रधीक्स को भी लिंटेसी जली आ रही है जोनी लोग ये सच गरे है लोग ये दैखना है कि कैसे एक शातने कामर्ट तर्ज च्छ तसार्च सरक आयक फिजिक्स वाला शूर, फिजिक्स वाला टीचर बीटें, कैसी sadist mindset हो गया आज हमारे जमानिका कि हम ऐसा content search करके देखना चाहते हैं, और एक घर के अंदर बाप बेटे का जगड़ा हुआ, बेटे ने बाप पे हाथ उठा दिया, मैं मानता हूँ बहुत गलत है, पर यह उनके बीच का मामला था, अगर उस शिक्षक को कुछ action लेना होता, तो बच्चे खिलाब जाके कोई रिपोर्ट देच कराता, ओनके पेरेंट्स को बलाता, हो सकता हो पलेट के उसको मार देता हूँ, यह आपस का मामला था, आज दिन भार आप देखो, बहुत सारे यूट्यूब बताने का, कि टीचर की हुई कुटाई है, सोच देश के बाकी जो शिक्षक है, उनके मन पे क्या प्रभाव पढ़ रहा होगा, अब वो बच्चा अगर गिल्टी फील कर रहा होगा, तो यही तो चाहता होगा कि यह बात और आगे ना फैले, क्या पता उसने माफी भी मांग यह किसी ने उससे पूछा भी नहीं, उसके बारे में तो कोई बात भी नहीं कर रहा है, अब जब यह वीडियो फैल गया होगा, उस बच्चे की क्या इच्जत रही है, और उस शिक्षक की क्या इच्जत रहे हैं, मैं उस शिक्षक को बोलूँगा, आप तो हौसला बना के रखो सर आपको तो सल्यूट है आप में जो वीडियो के अंदर जितना कंट्रोल किया है आपको तो सल्यूट है सर अ पर सुचो इस तरह के वीडियो बाहर आ रहे हैं यह चीज वाइरल हो रही है लोग वो चेहरे देख रहे हैं अब वह बच्चा स्कूल जा पाएगा क्या अपने दोस्तों के साथ बाहर केल पाएगा अपना रूम बंद करके बैठा होगा वो वो टीचर क्या वापस पढ़ाने आ पाएगा उसको लग रहा होगा कि इस और लोग के बीच की बात है मैं कल को किसी और क्लास में चला जाओंगा मैं किसी और कोचिंग में पढ़ा लूँगा मैं शहर बदल दूँगा पर अब तो वीडियो हर जगे है उस बच्चे की अफकॉस कहीं ना कहीं दिमा की हालत मे की श्युक्त्रान चानुट कुछ तो दिख्कत हो रही होगी समय और टीचर को भी बहुत दिख्कत हो रही होगी नहीं दो लोग की सिंधिक सब चाहदा फरक परड़ा होगा समें उस शिक्षक और उस बच्चे की कौन गलत कौन सही तो छोड़ दो अट्रा साल का बच्चा है उसको तो सही शिक्षाही देदी नीचाहिए उसको तो बैठा की शायद काउंसलिक नहीं होगे इसके बात पर बैए गहुकम से लिए संव और वाटक आशब आप लगातार वही वीडियो देखते होंगे वाट्साप एक लगातार उसको वही वीडियो फावरट करेंगा कैसे जीरोंगे यह दूनों लोग है अंग्याय क्वल समाज हो गया मारा बहुत भुद्धि निरदी समाज हो गया हमारा हो गलती से न्यूस चैनल की निये जो लिख रहे हैं कि टीचर की हुई जूते से कुटाई जड़े शिक्षक को दो थपाड सिर्फ उनकी गलती नहीं गलती उनकी है जो स्टाइन यूटूब पे सर्च करते हैं तक सबस्क्राइब कोई वेब सेरीज कोई मोवी कहीं से इंफ्लेंस हो गया ओगा वच्छा पर बच्चाई तो है ना इस घलती की सजा उसको हमारा सिस्टम दे देगा ना उस टीचर को एक्षिन लेना होगा वो ले लेगा इस सोशल मीडिया पर जो उसको पनिश कर रहे हैं उस बच्चे को और उस शिक्षक दूनों को जो पनिश कर रहे हैं इसका हक हमको आपको नहीं है भाई क्या उस टीचर ने वो वीडियो बाहर किया नहीं क्या उस बच्चे ने वीडियो बाहर किया नहीं किसे हक है उस वीडियो को हर्च के दिखाने का बहुत अजीब हो गया हमारा समाज वह बहुत कुरूर बहुत निर्दई हो गया हमारा समाज जिसको इस तरह का कॉंटेंट देखने का मन करता है कि सर्च करते हैं और बहुत खाली हो आप लोग कि यहां मैं बैकलॉग की बात कर रहा हूं और आपको यह पड़ी है कि चकपल चकपल आप अब वरिपाट टू पीपल डाइड नो एक टीचर अनट शुट अवरिफिं एल्स डिजन मैटर तूम अचूता मार दिया अभी अगरा की नियूज आई वां तो गोली चला दी शिचक के पर मैं नहीं कह रहा हूं शिक्षक की कोई गलती नहीं होती होगी गलती पर इस तरह से बिहेव करना भी सही नहीं है बस मुझे एक लगता है